आज से कुछ एक साल पहले अख़बार की कतरन में कही पढ़ा था कि पुष्ट इकठा करने वाले हाथों में कुछ खुश्बू हमेशा रह जाती है पर अपसोस यह कभी नहीं पढ़ पाया था कि राजधानी राची में अपने हाथों से हत्या और अपहरन को अंजाम देने व लचर कानून व्यवस्था के बीचों बीच कैदियों के भागने की दास्तान तो इतनी लंबी है कि कानून के हाथ भी इतने लंबे नहीं होते दरसल यह कहानी है कुछ्यात अप्राधी और कैदी कृष्ण मोहन जाकी जो फ्रेंड्स को लोने निवासी टाइल्स व्यवसाई राज मंडल के अपहरन और हत्या मामले में आजीवन कारवास की सजा भूगत रहा था थोड़ी तबियत ना साज हुए तो राची के होटवार जेल से बाहर निकाल कर रिम्स के मेडिसीन आईसियू में भरती करा दिया गया फिर क्या था मौका पाते ही कुख्यात अप्राध इसकी अस्टमी तिथी को अती शुवदिन रोहिनी नक्षत में पैदा हुए थे और दूसरी तरफ आज कलियूग में अपराधि कृष्ण मोहन जहां हैं जो बिहार के मुझाफर पूर जिले के कुर्णी थाना चितर के बधना परिया गाउं में पैदा हुए खर कैदियों क कैद खाने से भागने किया कहानी कोई नई नहीं है इससे पहले भी छे फरवरी 2021 को सिध्वेशर और या नाम कैदी हाथकड़ी सहिप फरार हो गया था इससे भी पहले 11 मई 2020 को रिम्स के कोवीड वाड में इलाज के लिए भरती एक कैदी शौच जाने के बहाने से बातरूम से ही भाग निकला है खैर विशे सब क्या ही कहा जाए मुख्यमंत्री और कानून मंत्री जी हम आपकी भी विवश्ता तो बखूबी ही समझते हैं और यह भी समझते हैं कि हर बार की तरह इस बार भी आला अधिकारी सुरक्षा में तनार तमाम कर्मियों को आप सस्पेंड कर अपने कर्तवियों के ठीसरी कर देंगे बाकी समझने ही नहीं देती सियासत हमको सच्चाई है बाकी समझने ही नहीं देती सियासत हमको सच्चाई है कभी चेहरा नहीं मिलता तो कभी तरपन नहीं मिलता शुक्रिया विवेकानन्द विद्यामंदर स्कूल एक CVSC-affiliated English Medium Code School है हम सिक्षा के साथ संसकार देते हैं